कैसे हो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। आज हमारे पास chevrolet beat आई हुई है डीजल, जिसके अंदर beak comprassar आया हुआ है। beak comprassar मार रही है इंजन इसका। और कस्टमर हमारे बोल रहे हैं कि भैया मैं इसको कितने मिस्त्रियों के पास, मैकेनिक भाइयों के पास दिखा चुका और हर किसी ने एक ही बात बोली है कि ये गाड़ी beak comprassar मार रही है, इंजन इसका बैठ चुका है, रिंग पिस्टन इसके बैठ चुके हैं, इसका इंजन करा लीजिए। तो हमने इस गाड़ी को चेक किया है। चेक करने के बाद हमारे दिमाग में एक चीज़ आई कि हम इसके ऊपर वीडियो बनाते थे। आज हमने इसके ऊपर वीडियो बनाई कि हमारे भाइयों को पता चल जाए कि इंजन इंजन में beak comprassar मारने के कितने कारण होते हैं। तो chevrolet beat diesel गाड़ी, इसके अंदर एक ऑयल फ़िल्टर होता है जो कैम शाफ्ट के ऊपर लगा होता है, और वो कैम शाफ्ट के ऊपर जो ऑयल फ़िल्टर होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। वो इस तरीके का होता है। ये ये chevrolet beat की बीट के अंदर ही होता है या फिर किसी लग्जरी गाड़ी के अंदर भी होता है, मिलता है ये। ये किसी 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 गाड़ी के अंदर होता है, डीजल गाड़ी के अंदर ही मिलेगा ये ज़्यादातर। अच्छा जी, और जब ये ख़राब हो जाता है, चौक हो जाता है, तो हमारी गाड़ी इसके कारण भी कभी-कभी beak comprassar लेती है। और जब beak comprassar ले लेती है तो हमें इसे चेंज करना होता है। सबसे पहले इसे ही चेंज करना होता है। इसको चेंज करने के बाद उसके बाद देखिए हमारी गाड़ी beak comprassar ले रही है या नहीं ले रही। तो हमने भैया इस ऑयल फ़िल्टर को, कैम ऑयल फ़िल्टर को चेंज किया। चेंज करने के बाद हमने गाड़ी स्टार्ट करी। हमारी गाड़ी ना तो beak comprassar ले रही है, ना इंजन ऑयल उठा रही है, ना धुआँ दे रही है। हमारी गाड़ी के अंदर कोई दिक्कत परेशानी नहीं आई। तो भाई बहुत सारे लोग जो होते हैं हमारे मैकेनिक भाई, तो सबसे पहले अगर कभी भी chevrolet beat diesel आए और आपको लग रहा है कि हम ये गाड़ी beak comprassar मार रही है या beak comprassar से बहुत ज़्यादा धुआं आ रहा है, तो सबसे पहले इसका ये cam filter चेक करें। उसके बाद चेक करने के बाद इसको चेंज करें।
फिर गाड़ी को स्टार्ट करके फिर देखिए हमारी गाड़ी बैक comprassar अभी भी दे रही है या नहीं। और अगर उसके बाद भी बैक comprassar मार रही है, बैक comprassar का धुआं आ रहा है, तो उसके बाद टर्बो देखिए। और टर्बो देखने के बाद अगर टर्बो सही है तो फिर समझिए कि हमारा इंजन बैठ चुका, हमारे रिंग पिस्टन बैठ गए। अब इसका भैया इंजन कराना पड़ेगा कम्प्लीटली। और अब इंजन कराने के बाद तभी पता चलेगा हमारी गाड़ी बिल्कुल ओके हो जाएगी, बढ़िया हो जाएगी, फिर कोई दिक्कत ना आएगी। पर उसके साथ ये फिल कैम फ़िल्टर ज़रूर ज़रूर चेंज करें। हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें, chevrolet beat diesel के अंदर ये कैम फ़िल्टर सबसे पहले चेक करें अगर बैक comprassar हमारी गाड़ी के अंदर है तो। भैया हमारा जो वीडियो बनाने का मकसद था ये हमारे भाइयों को बताने का कि डीजल फ़िल्टर ये ये ऑयल फ़िल्टर ज़रूर चेंज करें। उसके बाद इंजन को इंजन इंजन की प्रॉब्लम उसी के बाद बताए, इससे पहले कस्टमर को इंजन की प्रॉब्लम ना बताए। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना अपने दोस्तों तक, जिससे कि हमारी सबसे पहली वीडियो बनाने के बनाते ही आपके पास पहुंच जाए और आप सबसे पहले देख लें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। ओके।